जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे ही होंगे। मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो मैं आ गई हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो देखिए, चलिए देख लेते हैं कि हम आज क्या बना रहे हैं। मैं एक बहुत स्पेशल सी सब्जी बना रहे हैं। तो ये देखिए, मेरा बेटा भी आया है और बीच में बोल रहा है, मम्मी ये क्या है? मैं बोली, ये छोटे आलू हैं। बोलने लगा, मम्मी इसकी मैं बॉल बनाऊंगा, आप बॉल बना के दिखाओ इसको उछाल के। तो मैं इसको वही करके दिखा रही हूँ, बड़ा खुश हो रहा था। बोल रहा एक बार और करके दिखाओ, एक बार और करके दिखाओ। तो ये आता है बीच बीच में और ऐसे ही करता रहता है। तो बोल रहा है मम्मी इसकी बॉल बना के और उछाल के दिखाओ। तो छोटे बच्चे हैं ना, बच्चे तो ऐसे ही करते रहते हैं। चलिए हम अपनी तैयारी कर लेते हैं। ये मैंने बॉयल आलू लिए हैं, आलू मैंने पहले ही उबाल के रख लिए थे, इनको छील के हम रेडी कर लेंगे। ये बहुत टेस्टी सब्जी बनती है गाइस। मैं एक आपको लंच थाली देने वाली हूँ जो कि बहुत टेम्पटिंग और बहुत टेस्टी लगती है। मैंने ना ये सब्जी ना, हम गए थे घूमने, हम गए थे देवघर बाबा धाम घूमने गए थे, जो कि झारखंड में पड़ता है। भोले बाबा का मंदिर है, बहुत प्रसिद्ध है। और बिहार से, झारखंड से जो लोग हैं उधर की साइड से, वो तो बहुत जाते हैं घूमने। बिहार वाले लोग तो बहुत मानते हैं। तो हम भी वहाँ गए थे। तो मैं हमने ना एक उसमें रेस्टोरेंट में ये सब्ज़ी खाई थी जो कि मुझे बहुत पसंद आई थी, बहुत ज़्यादा। तो मैंने सोचा कि चलो आज वही वाली सब्जी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, वही वाली रेसिपी। तो ये ले लिया मैंने परवल, और परवल का ना हल्का हल्का सा छिलका निकाल लेंगे। इसको दो दिन हो गया था, ये परसों तरसों लेके आए हस्बैंड, और ये दो दिन हो गया रखे तो हल्की सी सूख सी गई है। इसके तो बीज के साथ ही बनाते हैं वो लोग तो, लेकिन मेरे हस्बैंड इसके बीज खाना पसंद नहीं करते हैं। वो बोलते हैं कि दांत में फंस जाता है, इसीलिए मैं इनका बीज निकाल रही हूँ। अगर आपको अच्छे लगते हैं तो इसके बीज आप रख भी सकते हैं। तो ये देखिए मैंने सारे ही ऐसे काट के तैयार कर लूँगी। आलू तो मैंने छील के इधर रख ही लिए हैं, और ये परवल भी मैं निकाल कर इसको रख लूँगी काट कर। मोटे मोटे पीसेस ही कट करने हैं इसके, ज़्यादा बारीक पीस नहीं कट करने हैं। बिहार वाले लोग जो है ना, बिहार यूपी से जो इधर की साइड से हैं, जो बिहार से लगते हुए हैं उस उधर की साइड तो ना इसका भुजिया वगैरह भी बनाया जाता है, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए हम लोग तो बेसिकली वेस्ट यूपी से हैं। तो ये देखिए मैंने सारे ही कट करके इसको रेडी कर लिया है, और रेडी करने के बाद मैं आगे की तैयारी कर ली कर लूँगी। तो मैं आपको दिखा रही थी इतने बड़े बड़े हमने इसके पीसेस कट किए हैं। चलिए मसाला भी रेडी कर लेते हैं। तो मैं मसाले में इस रेडी करूँगी इसको, एक स्पेशल सा मसाला इसका बनाया जाता है इसकी ग्रेवी के लिए। तो मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज कट कर लिया, इसको रफली ही ना मिक्सी के जार में डाल दूँगी काट के। और ये मैंने आठ से दस लहसुन की कलियाँ ले ली हैं, और थोड़ा सा एक इंच ले लिया मैंने अदरक का टुकड़ा, और आधा छोटी चम्मच लिया मैंने इसमें धनिया, साबुत धनिया, और आधा छोटी चम्मच लेंगे इसमें सौंफ, ये साबुत वाली सौंफ है। तो इस मसाले से ना इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। वो लोग तो ना इसमें सरसों वगैरह भी पीस के डालते हैं, बट सरसों का टेस्ट मेरे घर में उतना नहीं पसंद किया जाता है। और थोड़ा सा डाल दिया मैंने इसमें जीरा, आधा छोटी चम्मच के करीब मैंने इसमें जीरा ऐड कर दिया है।
और अब इसका ढक्कन लगाकर इसका एक दरदरा सा पेस्ट बनाएंगे, पूरा फाइन नहीं बनाना है, दरदरा सा इसका पेस्ट बनाकर हम रेडी कर लेंगे। इस तरीके से मसाला बनाएंगे ना तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस सब्जी का, इसी से इसमें टेस्ट आता है। तो ये देखिए मैंने सारा ही मसाला ऐसे पीस कर रेडी कर लिया, दरदरा सा पीस लिया है। और इसको मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी और उसके बाद मैं इसमें टमाटर और हरी मिर्ची की प्यूरी बना लूँगी। मैंने दो से तीन तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और मैं इसके प्यूरी बनाकर रेडी कर लूँगी। आप चाहो तो काट के भी डाल सकते हैं, बट प्यूरी बना के डालते तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप इस तरीके से बनाइएगा ना, आपको बहुत पसंद आएगी ये सब्जी और थोड़ा सा इसका टेस्ट भी अलग हो जाएगा। नॉर्मल जैसे सब्जी खाते हैं ना, देखिए डेली तो ऐसी ग्रेवी वाली सब्जी बनती नहीं है। आज मेरे घर में कम से भी कम ये पंद्रह से बीस दिन बाद ही बन रही होगी। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई रख ली है और कढ़ाई में डाल दिया तीन बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप इस सब्जी को ना सरसों के तेल में ही बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगती है अगर आप इस तरीके से बनाते हैं। बाकी तो आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा ऑयल खाते हैं, फिर उसमें भी बना सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में ज़्यादा सब्जी का टेस्ट अच्छा आता है। तो इसमें मैंने ये परवल डाल दी है और परवल को ना हम पहले फ्राई कर लेंगे, हल्का सा इसमें भून लेंगे, क्योंकि आलू हमारे बॉयल है ना और परवल थोड़ी सी कच्चे टाइप की रह जाएगी नहीं तो। इस तरीके से बनी हुई सब्जी का टेस्ट बहुत दुगना हो जाता है। आप इसको चावल, पूड़ी, पराठा किसी के भी साथ खा सकते हैं, बहुत स्वादिष्ट ये सब्जी लगती है। तो देखिए इसमें थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया जिससे कि हमारे जो परवल है ना वो फीके फीके ना लगे, हल्का सा नमकीन हो जाएंगे ये, तो ये सब्जी में बहुत टेस्टी लगेंगे। तो ये देखिए ऐसे ही करके ना इसमें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पे इसको फ्राई करना है, लो फ्लेम पे नहीं, हाई फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे हम फ्राई करके इनको सारे ही इसको निकाल लेंगे। और हाँ गाइज, आपको मेरी वीडियोस देखने के बाद, अगर देखने के बाद मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कीजिएगा। तो ये देखिए हमारे ये फ्राई हो चुके हैं। चलिए हम इनको निकाल लेते हैं और बाकी की तैयारी कर लेते हैं। देखिए सब्जी तो सिंपल सभी बनाते हैं, सबका अपना अपना तरीका होता है, लेकिन जब हम थोड़ा थोड़ा सा चेंज करके कुछ सब्जियों को बनाते हैं ना तो उसका टेस्ट भी अच्छा लगता है। रेगुलर सब्जी को खाते हुए अगर बोर हो गए हैं तो इस टाइप से आप सब्जी बना सकते हैं, आपको बहुत पसंद आने वाली है ये सब्जी। तो उसी कढ़ाई में जितना तेल बचा हुआ था ना इसमें डाल देते हैं हम एक तेज़पत्ता, एक खड़ी इलायची, साबुत सॉरी बड़ी इलायची, और इसमें डाल देते हैं थोड़े से सरसों के दाने, और इसमें डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे इसमें जीरा, आधा चम्मच से भी कम ही होगा, थोड़ा जीरा और थोड़े सरसों के दाने। इसको अच्छे से तड़कने देते हैं। उसके बाद इसमें डाल देते हैं अपना ये पेस्ट जो हमने बना के रखा था ना, लहसुन, प्याज, अदरक और सरसों और धनिए का, तो ये हम पेस्ट इसमें डाल देंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। इसको लगातार चलाते हुए भूनना है, अगर हम इसको छोड़ देंगे तो ये फिर तले में लग जाएगा।
तो इसको अच्छे से भून लेंगे और भूनने के बाद इसमें हम अपने बाकी के मसाले ऐड करेंगे। देखिए, कोई भी सब्ज़ी जब हम बनाते हैं ना तो जितना अच्छा हमारा मसाला भुनता है, सब्ज़ी का फ्लेवर उतना ही निखर के आता है, उतना ही टेस्ट उसका बढ़ जाता है सब्ज़ी का। तो देखिए, मसाला हमारा भुन चुका है, लहसुन प्याज अच्छे से भुन चुके हैं। उसके बाद हम इसमें पाउडर मसाले ऐड कर देंगे। पाउडर मसालों में वही बेसिक मसाले, एक चम्मच, छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच जाएगा इसमें धनिया पाउडर और थोड़ा सा जाएँगे, एक पिंच जाएगा इसमें हींग। बाकी इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। हम बेसिक वही रेगुलर मसाले जो हम अपने किचन में यूज़ करते हैं। चलिए सारे मसाले डाल दिए हैं, उसके बाद हम इसको अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद क्या करेंगे, देखिए थोड़ा सा मसालों के साथ भी अच्छे से भून लेंगे इसको पेस्ट को। उसके बाद हम इसमें अपनी टमाटर की जो प्यूरी बना के रखी थी ना, हरी मिर्च और टमाटर की, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। मिर्च आप हिसाब से ही ऐड कीजिएगा क्योंकि हम इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर चुके हैं। तो ये देखिए मैंने प्यूरी भी इसमें ऐड कर दिया और इसको भी हम अच्छे से भून लेंगे। इसको हमें लगातार चलाते हुए भूनना है जब तक इसमें एक बॉयल ना आ जाए और ऊपर से फिर इसको ढक ढक के हम भूनेंगे। जब जितना अच्छा मसाला हमारा भुनकर रेडी होगा ना, उतने ही अच्छी हमारी सब्जी बनेगी, टेस्टी बनेगी एकदम। तो ये देखिए एक बॉयल आ चुका है, हल्का सा तेल भी सेपरेट हो गया है, पर फिर भी मैं इसको थोड़ा देर ढक दूँगी। और मैं क्या बताऊँगा इसकी इतनी अच्छी खुशबू इसमें आ रही थी ना, पूरे घर में मसाले की खुशबू आ रही थी, इतना टेस्टी, मतलब बहुत अच्छी सौंधी सौंधी से एकदम खुशबू आ रही थी इस मसाले, जब मसाला भुन गया था तो। तो चलिए हमारा मसाला भुन चुका है। अभी हम इसमें क्या करेंगे, इसमें डाल देते हैं नमक। मैं नमक डालना भूल गई थी, तो नमक इसमें मैंने अभी बाद में ऐड किया है। तो नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार और इसको फिर थोड़ा सा देर और ढककर पका लेंगे। तो ये देखिए मैंने ढककर इसको छोड़ दिया था, मसाला हमारा अच्छे से भुन चुका है। उसके बाद हम इसमें अपने आलू डाल देंगे। आलू इसमें ना रफली ही तोड़ के डालने हैं, ज़्यादा वो नहीं, और मैं डायरेक्ट ही इसमें तोड़ के डाल रही हूँ आलू को। तो ये देखिए हाथों से थोड़ा मोटे मोटे चंक्स रहेंगे ना इस सब्जी में तो ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा मशी इसको नहीं बनाना है कि मैश मैश सा कर देना, हल्के से मोटे मोटे चंक्स रहेंगे सब्जी में तो खाने में अच्छे लगेंगे। और ये देखिए मैं सारे ही आलू ऐसे तोड़ कर इसमें डाल दूँगी। और अपनी जो मैंने परवल कट करके वो सॉरी फ्राई करके रखी है ना, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद क्या करेंगे, थोड़ा सा फ्लेम को हाई रखेंगे गैस का और मसालों के साथ इसको एक बार और भून लेंगे, क्योंकि जिससे कि आलू के अंदर भी हमारे मसाले का फ्लेवर चला जाए। पहले पानी ऐड नहीं करेंगे, इसको मसाले के साथ ऐसे ही भून लेंगे। देखिए जिस तरीके से मैं भून रही हूँ ना, इसी तरीके से थोड़ी देर एक से दो, एक ही मिनट भूनना है इसको हाई फ्लेम पे। और उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। जितनी हमें ग्रेवी इसकी गाढ़ी या थिक रखनी है ना, उसी हिसाब से हम इसको एडजस्ट कर लेंगे। तो देखिए थोड़ा देर इसको भूनते हुए हो चुका है, उसमें हम अब पानी ऐड कर देते हैं। तो मैं मैंने मिक्सी के जार में ही पानी डालकर डाल दिया क्योंकि इसमें थोड़ा मसाला लगा हुआ था। तो हम सभी गृहिणियाँ ऐसे करते हैं कि मिक्सी के जार में अगर थोड़ा सा भी ग्राइंडिंग जार में मसाला लगा है तो उसी से हम पानी ऐड कर देते हैं क्योंकि मसाला उसमें चला जाता है। तो ये देखिए मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड कर दिया। अभी मुझे थोड़ी और गाढ़ी लग रही है क्योंकि थोड़ा सा इसको लिक्विड टाइप की बनाएंगे, तो थोड़ा पानी और ऐड करके इसको ढककर छोड़ दिया है मैंने। उसके बाद मैं आ गई हूँ लेकर ये हरा धनिया। आपके पास हरा धनिया है तो ज़रूर से ऐड कीजिएगा, मेरे पास है तो मैंने डाल दिया है। तो ये मैंने ना ढक के ऐसे रखा हुआ है, थोड़े से खुले से डब्बे में रखा हुआ है, तो इससे क्या होता है ना, धनिया ख़राब नहीं होता है। मैंने धुल के नहीं रखा था ये पहले, क्योंकि धुल के रखेंगे फिर इसमें नमी आ जाएगी और ये ख़राब हो जाएगा। तो मैं ना ऐसे ही करती हूँ, धनिया ला के साफ़ करके एक डब्बे में रख लेती हूँ, ऊपर नीचे न्यूज़पेपर या फिर टिश्यू पेपर लगा देती हूँ, जिससे कि जो नमी जाएगी ना वो ऊपर के ऊपर सोख लेता है। और बारीक बारीक धनिया को कट कर लेंगे और इधर अपनी सब्जी भी एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए ऑयल ऊपर सेपरेट हो गया ना, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है इसमें इस टाइम पे। और ये देखिए थोड़ा सा इसको करछी से हिला देंगे और इस, इसके बाद इसको एक बार और ढककर पका लेंगे दो मिनट के लिए। ज़्यादा टाइम इसमें नहीं लगता है, बस जो बाकी मसाला रेडी करने में टाइम लगता है लगता है, बाकी तो ये तीन चार मिनट में ही बनकर रेडी हो जाती है। क्योंकि आलू हमारे पहले से ही बॉयल है और ये जो परवल है हमने ये भी फ्राई करके रखे हुए हैं, तो इसमें ज़्यादा समय लगता ही नहीं है। बहुत टेस्टी सब्जी बनकर हमारी मिनटों में रेडी हो जाती है। और देखिए लिक्विड सब्जी बनी है, आप इसको पूड़ी, पराठा, चपाती या फिर चावल के साथ, मैंने तो इसके साथ चावल बनाया ना, चावल के साथ तो बहुत टेस्टी ये सब्जी लगती है। एक बार बना के आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक दीजिएगा कि आपकी सब्जी बनी कैसी है। देखिए सब्जी हमारी बन चुकी है, तो मैंने इसमें डाला है बहुत छोटा चम्मच, एक चौथाई चम्मच मान सकते हैं गरम मसाला, और थोड़ा सा डाल दिया मैंने इसमें हरा धनिया। सब्जी हमारी बन चुकी है। देखिए कितनी टेम्पटिंग सी सब्जी बनी है ना, एकदम कोई बताएगा ही नहीं कि हमने ये इस तरीके से बनाई है, एकदम parwal ki sabji. बहुत लोग सूखी सूखी बनाते हैं ना, तो आप एक बार इस तरीके से लिक्विड सब्जी बनाकर देखिएगा। बिहारी स्टाइल सब्जी है, उधर की साइड तो ये बहुत बनाई जाती है। मेरे साथ एक और बिहारी थी, बिहार की ही थी वो, पटना की, वो भी बनाती थी सब्जी को, जो कि बहुत टेस्टी लगती थी। उसके हाथ की भी मैंने खाई है। तो ये देखिए मैंने चावल रख लिया, सिंपली ऐसे ही चावल बनाई है प्लेन वाले, और इसमें बीच से ऐसे करके ना, जैसे हम घर पे बनाते हैं खाते हैं नॉर्मल, उसी तरीके से मैं इसको सर्व कर रही हूँ, एकदम घर के स्टाइल से ही। कोई ऐसे मैंने कटोरी वगैरह मैंने रखे कि आज मैं सिंपल ही आपको ऐसे सर्व करके दिखाऊंगी। तो ये देखिए सब्जी मैंने इस पर रख ली है, इसमें रखी है अपनी रोटियाँ और रख लेंगे इसमें सलाद। आज तो पार्टी होने वाली है, मज़ा आ जाएगा इस सब्जी को खा के। तो आप लंच में इसको बना सकते हैं, डिनर में बना सकते हैं, और जब भी आपका मन करे, स्पेशल कोई आ भी रहा है ना गेस्ट, तो तभी भी आप इसको बनाकर खिला सकते हैं। ये आपको बहुत टेस्टी सब्जी लगेगी। तो देखिए मैं आपको खिला रही हूँ इसमें मिक्स करके कि आप लोग भी खा लीजिए। देखिए मैं आपको खिला रही हूँ। तो कैसी लगी मेरी आज की ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। बाय बाय दोस्तों, जय श्री कृष्णा।